aajkavardan, कोई भी बात कल्याण की भावना से देखने और सुनने वाले परदर्शन मुक्त भव। आइए इस वरदान का स्वरूप बने। ओम शांति। स्वयं को अपने संगम योगी ब्राह्मण स्वरूप में भ्रुकुटी के मध्य अनुभव करें। मैं ब्राह्मण आत्मा स्वयं शिव बाबा और ब्रह्मा माँ की डायरेक्ट संतान हूँ। ये ब्राह्मण जन्म प्राप्त होते ही मुझे अलौकिक पारलौकिक पिता और बेहद का रूहानी परिवार मिला है। महसूस करें ब्राह्मण आत्माओं का संगठन जिसका आधार खुद मेरा बेहद का पिता है। ये संगठन दिनों दिन ड्रामा प्लान अनुसार विस्तार को प्राप्त हो रहा है। इस संगठन में भी प्रत्येक ब्राह्मण आत्मा ज्ञान की धारणा अनुरूप नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार ईश्वरीय श्रीमत पर चल पाती है। इस बेहद के गुलिस्तान में, ईश्वरीय बगीचे में सब फूल एक बागवान के हैं, पर कोई गुलाब है, कोई चंपा, कोई चमेली, कोई अक भी है, पर सब एक के ही है। चेक करें कि जो भी बातें इस विशाल संगठन में मैं एक दो से सुनती हूँ, क्या उन्हें मैं भीतर अपनी वृत्तियों में स्वीकार करती हूँ? क्या पर चिंतन मेरे स्वचिंतन में विघ्न रूप बन जाता है? महसूस करें और ज्ञान की दृष्टि से हर बात को देखें। बड़ा परिवार, बड़ी बातें हैं, पर मुझे मेरे बाबा ने एक ही श्रीमत दी है, देखते हुए न देखो, सुनते हुए न सुनो। ये बातें मेरे अंतर की बाबा की याद को, आंतरिक शक्तिशाली स्थिति को कमजोर करने वाली है।
ये परचिंतन मुझे पतन की ओर ले जाने वाला है। ये माया का रूप है जो मुझे मेरे लक्ष्य से भटकाने वाला है। इसलिए मैं सब कुछ देखते सुनते भी सदा अपने स्वचिंतन में और बाबा की याद में मगन रहती हूँ। और यदि जिम्मेवारी प्रमाण मुझे कुछ सुनना भी पड़ता है तो मैं मन बुद्धि को बाबा से जोड़कर ईश्वरीय शक्तियों से मन की ब्रेक को पावरफुल बना लेती हूँ। साक्षी होकर सब देखती हूँ, सुनती हूँ। श्रीमत प्रमाण मनसा वाचा कर्मणा से जितना हो सके कल्याण भी करती हूँ, पर सब कुछ करने के उपरांत पावरफुल ब्रेक से संकल्पों को फुल स्टॉप लगा देती हूँ। महसूस करें इस पर चिंतन, परमत, परभाव से मुक्त शक्तिशाली स्थिति को। ओम शांति शांति।